Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. कैसे हो सब? आई होप आप लोग सब ठीक है, अपनी स्टडी को अच्छे तरीके से कवर अप कर रहे हैं। आज का जो सेशन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके एग्जाम्स के लिए, बिकॉज बहुत ही ऐसी चीज़ें हैं जो डिटेल में मैं डिस्कस करूँगी, तो काफ़ी ध्यान से इस लेक्चर को सुनिएगा ताकि कोई भी आपके माइंड में डाउट ना रहे। अगर फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ आप अपने डाउट्स को कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। आइए आज का जो सेशन है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहले तो मैंने एक क्वेश्चन पूछा था कि जो गंगा रिवर है वो हमारी कंट्री में कौन-कौन सी स्टेट से होके फ्लो करती है। वह उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड एंड वेस्ट बंगाल। पांच ऐसी स्टेट्स हैं जहाँ से गंगा रिवर होके गुजरती है। तो प्लीज़ ये याद रखिएगा। तो बलवंत सिंह के द्वारा काफ़ी अच्छे से आंसर दिया गया है, ठीक है। तो ऐसे आप लोगों की रिवीजन होगी। आइए आज का जो सेशन है वो स्टार्ट करते हैं। पहले तो हम एक डे से शुरुआत करेंगे। डे जो है आज कौन सा है? International tiger day. International tiger day है आज और इसको as a global tiger day के नाम से भी जानते हैं। सेलिब्रेट इसको किया, किया जाता है हर साल 29July को। एम क्या है कि लोगों में अवेयरनेस फैलाना कि ज़रूरत है कंजर्वेशन के लिए टाइगर्स की, ताकि इनकी प्रोटेक्शन जो है, क्योंकि इनकी पोचिंग, इनका शिकार ह्यूज तौर पे देखने को मिलता है, एनिमल ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट भी काफ़ी देखने को मिलता है। इन सब चीज़ों को कैसे कंट्रोल करना है, इनकी प्रोटेक्शन कैसे करनी है, तो इन सब चीज़ों के लिए ही इंटरनेशनल जो टाइगर डे है वो सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। अभी मेरे को बताइएगा सबसे ज़्यादा हमारी कंट्री में टाइगर्स की संख्या कौन से राज्य में पाई जाती है। और मैंने आपसे डिस्कस भी किया था टाइगर जो सेंशियस है वो हर चार साल बाद रिलीज़ किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है ये भी बताइएगा। और लास्ट जो सेंशियस था, तो लास्ट सेंशियस कब डिक्लेयर रिलीज़ किया गया, ठीक है, तो उसमें संख्या जो है टाइगर्स की कितनी बता रखी है, तो ये सारी डिटेल मेरे को बताइएगा, ठीक है। तो ऑलरेडी मैंने ये डिस्कस किया है, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको ये सारी चीज़ क्लियर हुई होगी। नेक्स्ट चलते हैं, टाइफून इन्फा, ये कहाँ पे देखने को मिल रहा है? चाइना वाले रीजन में देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो आइए देखते हैं इसके बारे में डिस्कस करते हैं। टाइफून जो इन्फा है, टाइफून इन्फा इसको फिलीपींस में टाइफून फैबिन के नाम से जाना जा रहा है और ये active and large tropical cyclone माना जा रहा है इनलैंड ओवर चाइना में। सिस्टम जो है ये फर्स्ट नोटेड किया गया जो एरिया लो प्रेशर एरिया है वहाँ पे, ठीक है। तो जो लोकेटेड है वो कहाँ पे है? फिलीपींस में। फेवरेबल कंडीशन देखने को मिल रही है। स्ट्रॉम जो है वो काफ़ी इंटेंसिफाई है, बिकमिंग ये ट्रॉपिकल डिप्रेशन काफ़ी देखने को मिल रहा है इस पर्टिकुलर रीजन में। Two days later and tropical जो स्ट्रॉम देखने को मिलेगी, ठीक है। स्ट्रॉम जो है ex, exacerbated and play played a part starting twenty two thousand twenty one Hainan flood. Hainan जो है ये एरिया है, अब यानी कि एक स्टेट है, प्रोविंस है, कहाँ पे? चाइना का। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फ्लड आते रहते हैं। स्टार्टिंग में ही 2021 की स्टार्टिंग में ही काफ़ी ज़्यादा फ्लड्स देखने को मिले। तो चाइना का जो जो ये वाला हैनन प्रोविनें प्रोविंस है, ठीक है, जैसे हमारी कंट्री में स्टेट्स बोलते हैं ना, तो प्रोविंस भी स्टेट के नाम से जानी जाती है। तो ये पर्टिकुलर जो एरिया है हैनन, ये अफेक्टेड रहता है, सीवियर फ्लडिंग यहाँ पे देखने को मिलती है। जो कारण बनता है इसका क्या है, पीरियड पीरियोडिकली यानी कि टाइम टू टाइम यहाँ पे क्या हैवी रेनफॉल की वजह से यहाँ पे फ्लड का जो फ्लड की जो कंडीशंस रहती है वो इस रीजन में देखने को मिलती है, ठीक है। इन्फा जो है टाइफून, ये इसने बीट किया है टाइफून फिटलो को 2013 में जब आया था। ये कॉस्टलीस्ट टाइफून है, स्ट्राइक किया है चाइना में, एंड थर्ड क्लोजियस्ट टाइफून है जो रिकॉर्ड किया गया है इसको 14.7 बिलियन जो टोटल जो इन्फ्लेशन इसके कारण देखने को मिली इस टाइफून के चलते, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ क्लियर हुई होगी। आइए देख लेते हैं कैटेगरी जो रहती है साइक्लोन की, वो हम देख लेते हैं। अगर 17 टू 27 यानी कि 31 to 50 kilometre per hour per hour है तो ये डिप्रेशन की कैटेगरी में आएगा। अगर 51 to 62 kilometre per hour है, डीप डिप्रेशन की कैटेगरी में है। 63 to 88 kilometre per hour cyclone storm, 89 to 117 kilometre per hour severe cyclone की कैटेगरी में रखा जाता है इसको। 118 to 165 kilometre per hour severe cyclone storm इसको बोला जाता है। 166 to 220 kilometre per hour extremely severe cyclone, और अगर greater than equal to 221 kilometre per hour की बात करें सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म बोला जाता है। तो ये अलग अलग कैटेगरी है, इनकी स्पीड जो है वो नापी जाती है, उसी की वजह से ही इसको क्या अलग अलग कैटेगरीज में रखा जाता है। प्लीज़ इसको एक बार ध्यान में रखिएगा, ठीक है। जो हमारे ये यहाँ पे जो साइक्लोन्स आते हैं उसको अलग अलग कॉन्टिनेंट में या रीजन वाइज अलग अलग नाम से पुकारा जाता है, ये मैंने पहले भी डिस्कस किया था। जैसे हमारी कंट्री में साइक्लोन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगर बात करें जापान और चाइना वाले रीजन में, यहाँ पे टाइफून के नाम से जाना जाता है। ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन में विली विली, ओके। तो जो वेस्ट इंडीज़ हैं या अमेरिका वाला जो रीजन है, यहाँ पे हुरिकेन नाम से जाना जाता है। तो ये मैचिंग के लिए भी आ सकता है, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, प्लीज़ इसको याद रखिएगा। आइए नेक्स्ट चलते हैं ग्रीन सीज यानी कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन। कांदला जो पोर्ट है यानी कि गुजरात, यहाँ पे आप देख सकते हैं कांदला पोर्ट और बाकी पोर्ट्स जो हैं major ports, state boundary, country, intermediate sea ports जो हैं यहाँ पे शो कर रखे हैं, आप इसको एक बार देख लीजिएगा। अब हम बात करने जा रहे हैं कांदला पोर्ट की, जो कहाँ पे गुजरात में आपको देखने को मिला है। कांदला पोर्ट जो है ये first green special economic zone जो है वो कंट्री का बना है, ठीक है। कांदला स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो है ये ओल्डेस्ट एक्सपोर्ट जोन माना जाता है हमारी कंट्री का, यानी कि यहाँ से ही जो हमारी कंट्री का रॉ मटेरियल था ब्रिटिशर्स के द्वारा क्या किया जाता था, ब्रिटेन में एक्सपोर्ट किया जाता था। तो ये काफ़ी ज़्यादा ओल्डेस्ट एक्सपोर्ट जोन है हमारी कंट्री का। और ये फर्स्ट ग्रीन इंडस्ट्रियल सिटी भी है इंडिया की, ठीक है, जो बनी है। और इनके इसके द्वारा रिसीव किया जाता है platinum rating under IGBC green city rating for existing city in the industrial cities categories. अगर कंपेयर करें तो 25,000 ट्रीज़ इन कांदला फर्स्ट जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं 2019 में, thousand old sorry thousand odd acres जो हैं हैज़ 3.5 लाख ट्रीज़ यहाँ पे क्या किए गए, इंस्टॉल किए गए थे, ठीक है। मोस्ट ऑफ दीज ट्रीज जो हैं यहाँ पे प्लांट किए गए 2019 में, क्या यूज़ करके एक मेथड है जिसका नाम है मियावाकी फॉरेस्टेशन मेथड। यहाँ पे देखिएगा मियावाकी मेथड आखिर है क्या। मियावाकी मेथड जो है हमारी कंट्री में बहुत से स्टेट्स के द्वारा यहाँ पे यूज़ किया गया, तो कांदला पोर्ट में भी इसको यूज़ किया गया। तो मियावाकी जो मेथड है ये जापानीज़ मियावाकी मेथड बोला जाता है, स्पेशली एफोरेस्टेशन के लिए। एफोरेस्टेशन क्या रहता है कि पेड़ लगाना, ठीक है। तो अर्लीस्ट अगर हम बात करें तमिलनाडु, महाराष्ट्र, तेलंगाना एंड अदर जो स्टेट्स हैं इनके द्वारा ये मेथड को अडॉप्ट किया गया। ये जो मेथड है ये कॉन्सेप्ट रहता है कि अर्बन एफोरेस्टेशन करना, यानी कि शहरों में जैसे छोटे-छोटे जंगल बनाना, ठीक है। तो ये बेसिकली ये पर्पस रहता है, ठीक है, एक मिनी फॉरेस्ट को क्रिएट करना। और ये हेल्प करता है, यानी कि 3000 फॉरेस्ट हम कवर कर सकते हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में इसके चलते, इस मेथड के चलते। ये क्रिएट करता है, यानी कि डेंस फॉरेस्ट इससे क्रिएट किए जाते हैं। ऐसे देखिए तो एक पर्टिकुलर जो फॉरेस्ट रहता है उसको 200 टू 300 तक ईयर्स यानी कि इतने साल लग जाते हैं प्रॉपर फॉरेस्ट बनने में। बट इस मेथड से क्या रहेगा, ओनली 20 टू 30 ईयर्स लगेंगे एक डेंस फॉरेस्ट क्रिएट होने में, ठीक है। तो ये मेथड काफ़ी हेल्पफुल है हमारे इन्वायरमेंट के लिए। अगर बात करें फॉरेस्ट जो है 10 times faster and 30 times denser देखने को मिलती हैं यहाँ पे। और जो पौधे वगैरह रहते हैं ना वो सेल्फ सस्टेनेबल होते हैं फर्स्ट थ्री इयर्स के बाद, ठीक है। पहले 3 साल इसकी देखभाल करनी पड़ती है, उसके बाद ये खुद ही ग्रो अप होना शुरू हो जाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो जो आइडेंटिफाई किए जाते हैं इनको 4 लेयर्स में डिवाइड किया जाता है, जैसे शर्ब्स हो गए, शर्ब्स क्या होते हैं, छोटे-छोटे जो पौधे रहते हैं जैसे ये, ठीक है। तो ट्रीज़ हो गए, ठीक है, ये ट्रीज़ बन गए, ठीक है। कैनोपी जो है बड़े-बड़े जब पेड़ बन जाते हैं, ठीक है। तो इनको 4 लेयर्स में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ क्लियर हुई होगी कि मियावाकी मेथड आखिर है क्या। ये जापानीज़ मियावाकी मेथड है स्पेशली एफोरेस्टेशन के लिए। आई होप आपको ये क्लियर हुई होगी चीज़। नेक्स्ट चलते हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ से आपको पिक्चर में क्लैरिटी मिलेगी, ठीक है। एक छोटा सा लैंड ले लेते हैं, ठीक है। लैंड पे क्या करते हैं, पास पास ही क्या करते हैं, ये प्लांट्स को लगाते हैं, ठीक है। एफोरेस्टेशन किया जाता है ताकि मिनी फॉरेस्ट क्रिएट कर सकें। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं काफ़ी ये हेल्पफुल रहता है हमारी इन्वायरमेंट के लिए। नेक्स्ट है मत्स्य सेतु। मत्स्य का मतलब ही क्या रहता है, फिश, ठीक है। तो मछली के बारे में बात हो रही है, ये ऐप है मत्स्य सेतु। तो रिसेंटली ही ministry of fisheries animal husbandry and dairying, ठीक है, ये किसके अंडर है बताइएगा मेरे को, ठीक है। तो इनके द्वारा अभी ऑनलाइन कोर्स को लॉन्च किया गया है, स्पेशली जो मोबाइल ऐप है जिसका नाम है मत्स्य सेतु, किसके लिए, फिश फार्मर्स के लिए। ये स्पेशली किसके लिए ऐप है, फिश फार्मर्स के लिए, क्योंकि मोस्ट जो कोस्टल एरिया में आप देख सकते हैं जो लोग हैं वो डिपेंड रहते हैं फिश फार्मिंग पे, ठीक है। तो उनकी जो रोज़ी रोटी चलती है फिश फार्मिंग पे ज़्यादा चलती है कोस्टल एरिया की अगर स्पेशली बात करें तो। ये ऐप जो है किसके द्वारा डेवलप किया गया, ये इंपॉर्टेंट है। ये डेवलप किया गया इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर जो रिसर्च है and central institute of fresh water aquaculture. Aquaculture का मतलब क्या रहता है, पानी से रिलेटेड जो जीव जंतु रहते हैं या स्पीसीज रहती हैं, ठीक है। और नेशनल फिशरीज डेवलपमेंट बोर्ड के द्वारा ये कोलैबोरेशन से ये डेवलप किया गया है। एम क्या है कि क्या करना है, डिसेमिनेट करना, ठीक है, प्रचार करना कि लेटेस्ट जैसे फ्रेश वाटर एक्वाकल्चर टेक्नोलॉजी को कैसे हम लेके चलें, एक्वा फार्मर्स जो है हमारी कंट्री में उनको कैसे एजुकेट किया जा सके ताकि प्रोडक्टिविटी है और जो इनकम है फार्मर्स की वो हम इंक्रीज़ कर सकें। बेसिकली एम यही है। एक्वाकल्चर की अगर बात करें, इसमें आता है ब्रीडिंग, रेजिंग, हार्वेस्टिंग जो है specially fish, shellfish and aquatic plants की, ठीक है। तो लाइफ बिलो वाटर की जब हम बात करते हैं, ठीक है, इसी में ही आता है। इंडिया जो है ये सेकंड मेजर प्रोड्यूसर है किसका, फिश का through aquaculture in the world. India जो है ये सेकंड मेजर प्रोड्यूसर है। तो फर्स्ट प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर कौन है वर्ल्ड में, फिश का, ठीक है। तो ये कंट्री का नाम आपने बताना है। फोकस किस पे किया जाता है कि ग्रो आउट कल्चर जो कमर्शियली इंपॉर्टेंट जो फिशेज हैं लाइक जैसे क्रैब, कैटफिश एक्सेट्रा, इन, इन दोनों स्पीसीज पे फोकस किया जा रहा है। It can be use to disseminate latest information on different schemes जैसे रहती है स्पेशली फिशर्स के लिए, फिश फार्मर्स के लिए, यूथ एंड एंटरप्रेन्योर्स के लिए जो क्रॉस द कंट्री ये देखने को मिलेंगी। और फैसिलिटे, फैसिलिटेट करना ताकि ये जो बिजनेस है वो आसानी से किया जा सके फार्मर्स के द्वारा। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस जो है, ठीक है, तो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस जो रिपोर्ट निकल के आती है ये किसके द्वारा रिलीज़ की जाती है और 2021 में हमारे इंडिया का रैंक कितना रहा इसमें, ये भी आप मेरे को बताइएगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, ये मैंने डिस्कस भी किया था, रिवीजन हो जाएगी आप लोगों की। नेक्स्ट चलते हैं, कांजीवरम सिल्क साड़ी की बात हो रही है।
तो नेशनल अवार्ड विनर हैं जिनका नाम है बी कृष्णमूर्ति। इनके द्वारा अभी कांजीवरम जो सिल्क साड़ी है इसका नेक्स्ट जनरेशन जो लेके आने वाले हैं उसके बारे में बात की जा रही है। कांजीवरम जो है ये काफ़ी फेमस साड़ी है, सिर्फ इंडिया में ही नहीं ऑल ओवर वर्ल्ड में ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो इसके जो नेक्स्ट यानी कि अपडेशन किया जाएगा, इसका जो डिज़ाइन है, ठीक है, इसकी जो वीविंग है, बुनाई जो रहती है, डिज़ाइन, ठीक है, तो इसका नेक्स्ट जनरेशन लाया जाएगा जो बी कृष्णमूर्ति हैं, ठीक है, इनके द्वारा बोला गया है। यूजली हैंड वोवन यानी कि मालबेरी सिल्क इसको बोला बोला जाता है, यानी कि हाथ से सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, ठीक है। प्योर गोल्ड और सिल्वर जरी की यहाँ पे क्या की जाती है, डिज़ाइनिंग की जाती है, ठीक है। ओरिजिनेट ये कहाँ से हुई, कांचीपुरम तमिलनाडु में एक विलेज है वहाँ से, जिसका जिसको कंसिडर किया जाता है कांचीवरम को कंसीडर किया जाता है क्वीन ऑफ सिल्क साड़ी, ठीक है। तो क्वीन ऑफ सिल्क साड़ी किस एरिया को बोला जाता है, कांचीवरम वरम को, ठीक है। तो कांचीपुरम से निकल के ये जो नाम है ये आया, ठीक है। तो ये काफ़ी लॉन्ग एंड रिच हिस्ट्री देखने को मिलती है इस साड़ी से रिलेटेड, खासकर जो चोला डायनेस्टी है। चोला डायनेस्टी जो है वो सदर्न इंडिया में सबसे ज़्यादा देखने को मिली, ठीक है। कांचीपुरम साड़ी जो है आज के टाइम में कंसीडर की जाती है, इसको ओल्डेस्ट एंड रिच लिगेसीज माना जाता है इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का। इसको जीआई टैग का दर्जा भी मिल चुका है, कब मिला, 2005 और 6 में, ठीक है। तो इतनी चीज़ आपको क्लियर है। नेक्स्ट हम सिल्क प्रोडक्शन की बात कर लेते हैं इंडिया में। हमारे इंडिया जो है ये सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है सिल्क की ऑल ओवर द वर्ल्ड. ये इंडिया जो है वो सेकंड है, फर्स्ट कौन है बताइएगा मेरे को, ठीक है। सिल्क के मामले में all over the world largest producer कौन है, ठीक है, इन सिल्क प्रोड्यूसिंग, यानी कि 18% जो सिल्क है हमारी कंट्री के द्वारा प्रोड्यूस की जाती है, ठीक है। फाइव जो मेजर टाइप्स ऑफ सिल्क जो कमर्शियल इंपॉर्टेंस हैं, ठीक है, जो स्पेशली जो डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज जो सिल्क वॉर्म है वहाँ से निकल के आती हैं, वो जो हैं वो है मालबेरी, ओक तसार, ट्रॉपिक तसार, ट्रॉपिकल तसार, muga and eri. South India जो है ये लीडिंग सिल्क प्रोड्यूसर है, ठीक है, हमारी इंडिया में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 2017 में एक स्कीम लॉन्च की गई थी इससे रिलेटेड, जिसका नाम है silk Samagra for department of sericulture in the country, ठीक है, 2017 में सिल्क समग्र, याद रखिएगा इसको, ठीक है। आई होप आपको इतनी चीज़ क्लियर हुई होगी। जीआई टैग के बारे में देख लेते हैं, ठीक है, ये काफ़ी बार डिस्कस भी कर चुकी हूँ, अच्छी बात है कि आप लोगों की रिवीजन हो जाएगी। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन स्टेटस जो है ये आइडेंटिफाई किया जाता है, स्पेशल जो क्या रहता है, रीज़न रहता है जहाँ से वो चीज़ ओरिजिनेट हुई है, ठीक है। तो यूज़ जो किया जाता है स्पेशली एग्रीकल्चर के लिए, नेचुरल और मैन्युफैक्चर गुड्स के लिए, ठीक है, जैसे ये साड़ी वगैरह हमने अभी देखी, कांचीपुरम साड़ी। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन जो है of goods registration and protection act 1999 के तहत रजिस्ट्रेशन प्रोवाइड करवाई जाती है, ठीक है, ताकि बेटर प्रोटेक्शन दी जा सके ज्योग्राफिकल इंडिकेशन जो प्रोडक्ट हैं रिलेटेड टू गुड्स जो इंडिया में पर्टिकुलर पाया जाता है।
एडमिनिस्टर किसके द्वारा किया जाता है ये याद रखिएगा, controller general of patent design and trademark, ठीक है, जो रजिस्ट्रार रहता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन जो रजिस्ट्री है कहाँ पे लोकेटेड है, चेन्नई में है। रजिस्ट्रेशन जो है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन की वो वैलिड रहती है टेन ईयर्स के लिए। टेन ईयर्स के बाद इसको फिर से क्या किया जाता है, रिन्यू किया जाता है, ठीक है। और ये पार्ट है किसका, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का। जो ट्रिप्स है, ट्रिप्स की फुल फॉर्म क्या है, trade related aspects of intellectual property right. अगर बात करें झारखंड का सोराही कोवर पेंटिंग को जीआई टैग का दर्जा मिल चुका है। तेलंगाना का तेलिया रुमाल, तिरूर वेंटिला केरला, डिंडीगुल लोक एंड खंदागी साड़ी तमिलनाडु, ठीक है, खंदागी साड़ी भी है तमिलनाडु की जिसको जीआई टैग का दर्जा मिल चुका है, और कांचीपुरम भी, ठीक है। उड़ीसा का रसगुल्ला, शाही लीची बिहार, इन सबको जीआई टैग का दर्जा मिल चुका है, ठीक है। तो इनको काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट भी किया जा रहा है अनदर अनदर कंट्रीज़ में, ताकि हमारे जो फार्मर्स हैं उनकी इनकम डबल की जा सके। Agriculture and processed from product sorry agriculture and processed food product export development authority जिसको अपेडा बोलते हैं, जो ministry of commerce and industry के अंडर आती है। याद रखिएगा अपेडा जो है ये एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर नहीं आती है, ये ministry of commerce and industry के अंडर आती है, जो फोकस करती है पर्टिकुलरली जो जीआई प्रोडक्ट है उसको कैसे अलग अलग कंट्रीज़ में प्रमोट करना है। मेन फोकस अपेडा का यही रहता है। आई होप आपको इतनी चीज़ क्लियर हुई होगी, ठीक है। आज का जो सेशन था इतना ही था, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ क्लियर हुई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, आप मेरे को Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching my video. जय हिंद।